नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में नियोजन नीति को लेकर भारी विरोध के बीच शुरू हुई नियुक्ति प्रक्रिया। Jharkhand में नई नियोजन नीति के तहत नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो गई है। जेएसएससी और जेपीएससी ने नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकाला है। बता दें, एक तरफ राज्य में नियोजन नीति को लेकर छात्रों का विरोध चल रहा है, वहीं दूसरी ओर बुधवार से बड़े पैमाने पर सरकार के द्वारा नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग और Jharkhand पब्लिक सर्विस कमीशन यानी जेपीएससी के द्वारा विभिन्न पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आज से लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। बता दें, नियोजन नीति में बदलाव के बाद कार्मिक विभाग ने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी को राज्य में प्लस टू स्कूलों में विभिन्न विषयों के शिक्षकों की कमी को देखते हुए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की अनुशंसा की थी, जिसके बाद इक्कीस सौ सैंतीस पदों पर शिक्षकों की सीधी भर्ती और दो सौ पैंसठ बैकलॉग रिक्तियों को भरने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। वहीं जेएसएससी द्वारा निकाले गए विज्ञापन के अनुसार इस परीक्षा के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि चार मई निर्धारित की गई है। कुर्मी समाज का रेल चक्का जाम से 48 ट्रेनें रद्द। पश्चिम मेदिनीपुर जिला अंतर्गत खड़गपुर ग्रामीण के खेमासुली में बुधवार की सुबह से कुर्मी समाज का रेल चक्का जाम आंदोलन शुरू हो गया है। इसके चलते रेलवे ट्रैक और राष्ट्रीय राजमार्ग दोनों जाम हो गए। जानकारी के अनुसार अब तक दक्षिण पूर्व रेलवे की 48 ट्रेनों को रद्द होने की सूचना है। बता दें, कुर्मी समाज अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने की मांग को लेकर आंदोलनरत हैं। कुर्मी समुदाय के सदस्यों का दावा है कि उन्हें 1931 तक अनुसूचित जनजाति के रूप में पंजीकृत किया गया था, लेकिन देश आज़ाद होने के बाद कुछ अज्ञात कारणों से उन्हें एसटी सूची से बाहर रखा गया। उनका कहना है कि वे ओबीसी सूची में शामिल हैं, जबकि एसटी समुदाय की सुविधाओं के पात्र हैं। cm Hemant के बयान के बाद Jharkhand में तेज हुई राजनीति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन द्वारा दिल्ली में आयोजित सामाजिक न्याय महासंघ सम्मेलन को ऑनलाइन शामिल हुए। सम्मेलन को संबोधित करते हुए हेमंत सोरेन ने देश की मौजूदा राजनीति पर टिप्पणी कर राजनीति बहस छेड़ दी है। उन्होंने देश का लोकतंत्र खतरे में होने की बात कहते हुए सामाजिक न्याय के लिए एकजुट होने का आह्वान किया। मुख्यमंत्री के इस आह्वान के बाद 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले गैर भाजपाई दलों को एकजुट करने का प्रयास भी माना जा रहा है। बता दें, सोमवार को हुई इस कॉन्फ्रेंस को Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ऑनलाइन संबोधित किया था। अपने संबोधन में उन्होंने कहा है कि देश का लोकतंत्र खतरे में होने के अलावा सामाजिक न्याय के लिए एकजुट होना होगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के इस बयान पर Jharkhand में सियासत तेज हो गई है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने हेमंत सोरेन को सबसे ताकतवर नेता बताते हुए कहा है कि Jharkhand में उनके जैसा कोई भी नहीं है। जिस तरह से उनकी लोकप्रियता उनकी बढ़ी है, उनका फायदा आने वाले समय में जरूर मिलेगा।
Ranchi जेल में छापेमारी, 300 पुलिस कर्मियों ने खंगाला जेल। Ranchi जेल में बुधवार को अहले सुबह छापेमारी की गई। हालांकि इस छापेमारी में पुलिस को कुछ भी नहीं मिला है। राज्य के दूसरे जिलों के जेलों में भी छापेमारी की गई है। बता दें, बुधवार की सुबह Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में जिला प्रशासन और Ranchi पुलिस की टीम के द्वारा अचानक छापेमारी की गई। यह छापेमारी लगभग साढ़े तीन घंटे तक चली। इस दौरान जेल में बंद हर कुख्यात अपराधियों के सेल को खंगाला गया, जहां से खैनी, छुरी जैसे चीज़ें पुलिस के हाथ लगी। पुलिस ने इस छापेमारी में खैनी, चाकू, ब्लेड, नेल कटर बरामद किए हैं। बता दें, सिटी एसपी और एसडीएम के नेतृत्व में पुलिस प्रशासन की टीम सुबह तीन बजे पूरे तामझाम के साथ Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार पहुंच गई थी और सुबह के ठीक साढ़े छः बजे में बाहर निकल आई। छापेमारी में शहर के चार डीएसपी, दस थानेदार समेत तीन सौ से ज़्यादा बल शामिल थे। स्थानीय लोगों के लिए सरकार की कोई स्पष्ट नीति नहीं, जयराम महतो। शहीद रघुनाथ महतो स्मारक समिति की ओर से बुधवार 5 अप्रैल को धनबाद बोकारो मुख्य मार्ग पर तेलमच्चो पुल के समीप श्रद्धांजलि सभा में रघुनाथ महतो की तस्वीर पर पुष्पांजलि की गई। सभा में वक्ताओं ने रघुनाथ महतो को महान क्रांतिकारी नेता बताया और कहा है कि उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ चुआड़ आंदोलन का नेतृत्व किया था। सभा को संबोधित करते हुए जयराम महतो ने कहा है कि अपनी सभ्यता एवं संस्कृति की रक्षा के लिए सभी को मिलकर बड़ा आंदोलन करना होगा। उन्होंने Hemant सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि स्थानीय लोगों के लिए सरकार की कोई स्पष्ट नीति नहीं है। लोग इस समय अगर होश में नहीं आए तो पछताने के सिवा कोई उपाय नहीं बचेगा। जमशेदपुर में मिले दो कोविड और हांगकांग फ्लू के मरीज। जमशेदपुर में हांगकांग फ्लू और कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। मंगलवार को हांगकांग फ्लू के दो और कोरोना के दो नए मरीज मिले हैं। बागबेड़ा के 16 वर्षीय किशोर और बिरसा नगर के पाँच साल का बालक हांगकांग फ्लू से पीड़ित है। टाटा मोटर्स अस्पताल में इलाज चल रहा है। दोनों को सर्दी, खांसी और बुखार की शिकायत के बाद अस्पताल में इलाज के लिए ले जाया गया था, जहां जांच कराने पर दोनों पॉजिटिव मिले हैं। बता दें, इससे पहले 29 मार्च को साकची में एक मरीज मिला था। 15 दिनों में इस बीमारी के सात मरीज मिल चुके हैं। cm Hemant ने दिए एमओसीएचओ को नियुक्ति पत्र। रिम्स ऑडिटोरियम में आयोजित कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने आयुष के एक सौ तिहत्तर चिकित्सा पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र सौंपा। इसी के साथ दो सौ संतानवे सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों को भी नियुक्ति पत्र दिया गया। एनीमिया मुक्त भारत और Jharkhand बनाने के लिए कार्यक्रम के दौरान सीएम द्वारा एनीमिया किट का लोकार्पण किया गया। नवनियुक्त चिकित्सा पदाधिकारी और आयुष सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों को सीएम ने संबोधित किया है और कहा है कि राज्य में स्वास्थ्य सेवा को मजबूत करने के लिए हमारी सरकार काम कर रही है। अपने कर्तव्यों का निर्वहन कैसे करना है ये आप भली भांति समझते हैं। आपके सामने स्वास्थ्य के क्षेत्र में हर दिन हर पल कई चुनौतियां आएंगी। इस चुनौती से आप कैसे सामना करते हैं ये आप लोग पर निर्भर करेगा। सरकार ने आज से आपकी जिम्मेदारी ली है, अब आप राज्य के गांव गरीब आवाम की जिम्मेदारी लीजिए।
सरकारी योजनाओं का लाभ के लिए प्रशासन ने संपर्क नंबर किया जारी। सरकारी योजनाओं का लाभ लेने के लिए प्रशासन ने एक संपर्क नंबर जारी किया है। मुख्यमंत्री स्वरोजन पेंशन, स्वास्थ्य सहायता योजना, दिव्यांग प्रमाण पत्र सहित सरकारी योजनाओं की जानकारी इस नंबर पर ला सकती है। लाभार्थियों को कहा गया है कि योजनाओं से संबंधित पंजीकरण में कोई समस्या होती है तो उसकी शिकायत दिए गए नंबरों पर निर्धारित समय के भीतर करें। प्रशासन द्वारा दिए गए जारी नंबर आम लोगों की सुविधाओं के लिए जारी किया गया है। बता दें, बानवे उनासी पैंतालीस तेईस छिहत्तर पर व्हाट्सएप या जीरो पैंसठ बयासी पच्चीस तिरसठ जीरो एक पर साढ़े दस से लेकर पाँच बजे शाम तक कॉल के माध्यम से संपर्क करने का सुझाव दिया गया है। Jharkhand में पहले की तुलना में पुलिसिंग खराब, छठे से ग्यारहवें स्थान पर फिसली। Jharkhand में बेहतर पुलिसिंग के लिए भले ही लाख प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन सर्वे रिपोर्ट का दावा है कि राज्य में पुलिसिंग की स्थिति पहले की तुलना में और गिरी है। टाटा ट्रस्ट नामक संस्था की इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार पिछले एक साल में राज्य की पुलिसिंग खराब हुई है। हालात यह है कि 2020 में नौवें रैंक पर थी, वहीं साल 21 में सुधार करते हुए छठे रैंक पर पहुँच गई, लेकिन साल 2022 में स्थिति और खराब हो गई। बता दें, Jharkhand पुलिस ग्यारहवें स्थान पर आ गई है। एक करोड़ से अधिक आबादी वाले राज्यों में तेलंगाना पहले स्थान पर है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के मुताबिक लोगों को न्याय दिलाने में Jharkhand की स्थिति पहले की तुलना में काफ़ी बेहतर हुई है। इस मामले में Jharkhand सातवें स्थान पर है, जबकि 2020 में आठवें और 2019 में सोलहवें स्थान पर था। इंडियन रेलवे लेकर आया है भारत गौरव ट्रेन। Jharkhand वासी यदि देश के तीर्थ स्थलों का भ्रमण करना चाहते हो तो वह बस एक ट्रेन में बैठकर देश के कई तीर्थ स्थलों का भ्रमण कर सकते हैं, क्योंकि भारतीय रेलवे की शाखा Indian railway catering and tourism corporation limited देखो अपना देश के तहत भारत गौरव ट्रेन की शुरुआत करने जा रही है। इस ट्रेन के शेड्यूल को लेकर जानकारी देते हुए आईआरसीटीसी की चीफ सुपरवाइजर ज्योति कुमारी ने बताया है कि भारत गौरव ट्रेन की शुरुआत 20 मई 2023 को कोलकाता से होगी। वहीं 20 मई को कोलकाता से खुलने के बाद दो दिनों तक यह ट्रेन बिहार, Jharkhand और बंगाल के विभिन्न स्टेशनों से यात्रियों को पिकअप करने का काम करेगी। Jharkhand में धान बेचने वाले इकतीस हजार किसानों का पैसा सरकार के पास फंसा। खरीफ मौसम 22-23 में राज्य के इकतीस हज़ार एक सौ किसानों ने राज्य सरकार को सोलह पॉइंट सात सात लाख क्विंटल धान बेचा है। सरकार की ओर से अब तक सत्ताईस हज़ार चार सौ पचासी किसानों को पहली किस्त के तौर पर एक सौ उनचास पॉइंट एक पाँच करोड़ रुपए का भुगतान किया गया, परंतु तीन माह बीत जाने के बाद भी अब तक किसानों को दूसरी किस्त और बोनस का भुगतान नहीं किया गया। ऐसे में सरकार पर किसानों के लगभग एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए बकाया हो गए हैं। बता दें, राज्य में सरकार की ओर से 15 दिसंबर 2022 से धान क्रय की शुरुआत की गई थी। इसके तहत धान क्रय के समय ही किसानों को पहली किस्त के तौर पर न्यूनतम समर्थन मूल्य का 50 प्रतिशत राशि के भुगतान का प्रावधान किया गया था। वहीं तीन माह के में न्यूनतम समर्थन मूल्य की 50 प्रतिशत राशि के साथ बोनस दस रुपये प्रति क्विंटल की दर से भुगतान करना था।
Jharkhand में शिक्षक के तीन हज़ार पदों पर आवेदन शुरू। Jharkhand के बेरोजगार बीएड धारक छात्र छात्राओं के लिए बड़ी खुशखबरी है। दरअसल कर्मचारी चयन आयोग ने तीन हज़ार से अधिक पीजीटी पदों पर नियुक्ति के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इसकी प्रक्रिया आज से ही शुरू हो रही है। इच्छुक उम्मीदवार आयोग की अधिकृत वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने अट्ठाईस सौ पचपन पदों पर रेगुलर वैकेंसी निकाली है, जबकि दो सौ पैंसठ पर बैकलॉग के जरिए नियुक्ति होगी। आपको बता दें कि अट्ठाईस सौ पचपन पदों में से इक्कीस सौ सैंतीस पर सीधी नियुक्ति होगी, जबकि सात सौ अठारह पदों पर पहले से कार्यरत टीजीटी शिक्षकों को प्राथमिकता मिलेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.